Hello friends and welcome back to my channel Bengali family in UAE, जहां मैं बात करती हूं UAE और ट्रैवल से रिलेटेड छोटी बड़ी खबरों की। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं, आप ही लोगों में से बहुत लोगों का सवाल है, यहाँ पे आके जब आप लोग जॉब ज्वाइन कर लेते हैं तो आपको जॉब जो है वो पसंद नहीं आता है, वहाँ का वर्किंग कल्चर आपको पसंद नहीं आता है, या फिर आपके घर पे कुछ इमरजेंसी हो जाती है और आपको 6 महीने भी नहीं होते हैं यहाँ पे वीज़ा लग गया होता है, तो क्या आप यहाँ से जा सकते हैं कंपनी को बता के या बिना बता के। तो इस वीडियो में इसी से रिलेटेड बात करेंगे। आप सबसे रिक्वेस्ट है वीडियो को एंड तक के देखिएगा ताकि पूरा अपडेट आप सबको पता चल सके। तो दोस्तों अगर आप यहाँ पे नए हैं, कंपनी ने आपका वर्क वीज़ा लगा दिया है, तो उसके बाद अगर आप सोच रहे हैं कि ये जॉब हमको पसंद नहीं आ रही है या हम इसको नहीं कर सकते हैं, फिजिकली भी होते बहुत लोग यहाँ पे आके मेडिकल अनफिट हो जाते हैं और उनको यहाँ पे नहीं रहना होता है, अपने घर वापस जाना होता है। बहुत लोगों को काम पसंद नहीं आता है और वहीं बहुत लोग छोड़ के, क्योंकि घर में उनकी कुछ इमरजेंसी काम आ जाती है तो उनको जाना पड़ता है, लेकिन कंपनी छुट्टी नहीं देती है तो वो लोग बिना बताए जाने की कोशिश करते हैं। तो देखिए अगर आप बिना बताए जाने की कोशिश करते हैं तो वो आपको एक बड़ा रिस्क लेके जाना पड़ेगा, ठीक है। तो वो पूरा पूरी मैं सजेस्ट नहीं करूँगी कि आप बिना बताए यहाँ से जाएं, क्योंकि आपका जो ऑफिस का PRO है अगर उसका नंबर वगैरह मेंशन्ड है, आपका वीज़ा जो है उसमें आपका नंबर नहीं है, आपके PRO का ही नंबर है जो कि मैक्सिमम केसेस में होते हैं, तो बिल्कुल पता चल जाएगा आपके कंपनी को और कंपनी आपके ऊपर एब्सकॉन्डिंग का केस लगा सकती है। इसके बाद मतलब रास्ता ये है कि सबसे अच्छा वे ये होता है कि जैसे लीगल वे है कंपनी में जॉब छोड़ने का, इमरजेंसी किसी को भी आ सकती है, काम किसी को भी पसंद नहीं आ सकता है, ये तो अपने ऊपर डिपेंड करता है। तो अगर आपको कंपनी छोड़ना ही है तो रेसिग्नेशन देने का एक प्रॉपर वे होता है। आप ईमेल के थ्रू या डायरेक्ट पेपर में लिख के आप लोग कंपनी में जमा दीजिए, कंपनी आपको नोटिस पीरियड सर्व करने के लिए बोलेगी, नोटिस पीरियड सर्व कीजिए, उसके बाद आप लोग कंपनी छोड़ सकते हैं। ये बहुत कम केसेस में कंपनी आपको ऐसे ही छोड़ देती है। कुछ कंपनीज होती है जो आपसे वीज़ा का पैसा लेती है, तो बिल्कुल वीज़ा का पैसा तो लेगी ही यहाँ पे, क्योंकि उसने आपका 2 साल का वीज़ा लगाया है, 2 साल के वीज़ा का खर्चा उन्होंने बेयर किया है। अब आप बोल रहे हैं 6 महीना भी नहीं हुआ है या 6 महीना जस्ट हुआ है, आप बोल रहे हैं कि हम छोड़ के जाएंगे, आप वीज़ा कैंसिल करा दीजिए, तो पैसे का नुकसान उनका है। तो यहाँ पे आपसे अगर वीज़ा का पैसा लिया जाता है तो आप बेटर है कि आप दे दीजिए, आर्गूमेंट में मत जाइए, बेटर है दे के आप लोग पासपोर्ट लेके जा सकते हैं। बहुत सारी कंपनीज जो है आपको पासपोर्ट नहीं देती है। यहाँ पे बहुत लोग बोलते हैं कि पासपोर्ट नहीं देती है तो हम FIR कराएंगे, पासपोर्ट खो गया है, अपने एम्बेसी से नई पासपोर्ट बनाएंगे और फिर चले जाएंगे। लेकिन इतना ईजी नहीं होता है ये सारे प्रोसेस। कंपनी चाहे तो आपके ऊपर एब्सकॉन्डिंग का केस लगा सकती है और आप दोबारा से UAE नहीं आ सकते हैं। 6 महीना, 1 साल या 2 साल के लिए आप लोग UAE नहीं आ सकते हैं, ठीक है।
तो सबसे बेटर वे है कंपनी से रिक्वेस्ट कीजिए, बार बार रिक्वेस्ट कीजिए कि आपको छुट्टी दे या फिर आप जाना चाहते हैं, बिल्कुल जाना चाहते हैं तो आप बोलिए कि हम वीज़ा का पैसा आपका दे देंगे ताकि आपको भी कोई लॉस ना हो। म्यूचुअली करने की कोशिश कीजिए। UAE labour law जो है वो कंपनी के फेवर में बहुत ज़्यादा है, इसलिए कंपनी के अपोज में जाके कोई भी काम मत कीजिए, प्रॉब्लम आपके साथ ही होगी, आपके करियर के साथ ही होगी। इसलिए सबसे बेस्ट और सबसे बेहतर है कि आप म्यूचुअली मैटर को सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। बहुत इमरजेंसी है, कंपनी फिर भी नहीं मान रही है तो आप अपने एम्बेसी में कांटेक्ट कर सकते हैं या लेबर ऑफिस में जाके हेल्प मांग सकते हैं। चीज़ों को लीगली करने की कोशिश कीजिए, इलीगल वे में मत जाइए। तो गाइज I hope इस वीडियो में आपके कुछ सवाल थे पिछले 2-3 वीडियोस में, इसमें क्लियर हो गए होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.